आज की यह वीडियो इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे छात्र इस बार परीक्षा देने वाले हैं 2023 और 24 के सेशन में, उनके लिए पूरा का पूरा मैं मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं, जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का ये पूरा का पूरा इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र का पेपर है। गारंटी ले रहा हूं, यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं और जो जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूं इनको अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो गारंटी मैं आपको दे रहा हूं कि कोई भी आपको फेल नहीं कर सकता, क्योंकि यही लगभग लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले हैं और ये आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। बस निवेदन यही है कि आप जो मेहनत करते हैं, आप सभी के लिए क्वेश्चन तैयार करते हैं, मॉडल पेपर तैयार करते हैं, इसको पूरी तरह जायज़ तो जाने दीजिए आप सभी, क्योंकि आप वीडियो को पूरा देखिए तब आपको पता चलेगा कि हाँ कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और कौन-कौन से आपकी परीक्षा में आए और हमेशा आते हैं और इस बार भी आएंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करें बिना बकवास करते हुए, क्योंकि आप लोग बोल देते हैं कि सर वीडियो लेट में स्टार्ट करते, बकवास पहले कर देते, लेकिन हम बकवास नहीं करेंगे, मेन पॉइंट पे आएंगे। देख लीजिए BA 3rd semester examination 2023 economics subject है अर्थशास्त्र, और प्रश्न पत्र का नाम जरूर देख लीजिएगा, हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स थॉट, ये प्रश्न पत्र का नाम है, तभी आप सभी के यूनिवर्सिटी के लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण है। ठीक है, हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स थॉट लगभग लगभग यूनिवर्सिटियों में यही प्रश्न पत्र का नाम है, तो फिलहाल आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, आते हैं पहले अति लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, फिर एक और मॉडल पेपर है उसमें भी हम आपको क्वेश्चन बताने वाले हैं। ये इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का भी एक यूनिवर्सिटी में, एक यूनिवर्सिटी उसमें ये पेपर हुआ है, उसी का है। ठीक है, पहला प्रश्न है भैया कि ध्यान से सुनेंगे कि वणिकवाद के पतन के दुख दो मुख्य कारण बताइए। वणिकवाद, ठीक है, इस ये जो इसका जो पतन है, मतलब कि एक पतन का मतलब आप लोग समझ रहे हैं विनाश, एकदम से खत्म हो गया। ठीक है, तो वणिकवाद, तो पहले समझ ही लेते हैं कि वणिकवाद है क्या, ध्यान से सुनेंगे। वणिकवाद, वाणिज्यवाद, जो कि 17वीं से 18वीं सदी में यूरोप में प्रचलित एक आर्थिक सिद्धांत है। वाणिज्यवाद, ठीक है, वाणिज्यवाद ये एक प्रकार की एक प्रकार का एक आर्थिक सिद्धांत है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और तथा व्यवहार का नाम है एक सिद्धांत अथवा या फिर तथा व्यवहार का नाम है, जिसके अंतर्गत राज्य की शक्ति बढ़ाने के उद्देश्य से राष्ट्र की अर्थव्यवस्थाओं का सरकारों द्वारा नियंत्रण और प्रोत्साहन मिला है। ठीक है, व्यापारिक क्रांति ने एक नवीन आर्थिक विचारधारा को जन्म दिया है। इसका प्रारंभ 16वीं सदी में हुआ था, जिसको आप लोग आज जानते हैं वणिकवाद या फिर वाणिज्यवाद के नाम से। ठीक है, एक आर्थिक सिद्धांत तथा व्यवहार का नाम है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बस इतना ही लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि ये अति लघु उत्तरीय का प्रश्न है। ठीक है, आज क्वेश्चन ये कह रहा था कि भैया इसके दो कारण बताइए, इसका जो पतन है समापन है क्यों हुआ। ठीक है, तो देखिए ध्यान से सुनिए, हेडिंग है पतन का कारण। नंबर एक पे लिखेंगे कि वाणिज्यवाद के पतन का सबसे बड़ा जो कारण यह था कि वाणिज्यवाद जो था, वाणिज्यवाद या फिर वणिकवाद, ठीक है, श्रमिक वर्ग के लोगों के लिए, यानी कि जो मजदूरी करके काम करते थे, ठीक है, मजदूरी करते थे, उस वर्ग के जो लोग थे, लोगों के लिए अभिशाप था। वाणिज्यवाद लोक कल्याण की भावना के विरुद्ध था, इसके अंतर्गत सामान्य स्तर के लोगों का शोषण किया जाता था, ठीक है। मतलब जो मजदूर थे, जो सामान्य स्तर के लोग थे, उनका पूरी तरह ये शोषण किया जाता था, इस वजह से इसका पतन का कारण ये बना। दूसरा है वाणिज्यवाद के कारण कृषि एवं कृषि उद्योग को निरंतर नुकसान हो रहा था। केवल इतना ही नहीं, इससे कृषि वर्ग के लोगों की आय पर भी दुष्परिणाम पड़ रहा था, यानी कि दुष्प्रभाव भी पड़ रहा था। इस वजह से इसका जो है पतन हो गया। तो ये दो मुख्य कारण है, आप इतना लिख देंगे तब भी पूरे नंबर मिल जाए, क्योंकि ये प्रश्न सिर्फ कह रहा दो लिखने के लिए। ध्यान से उत्तर समझ गए होंगे आई होप, ठीक है। पे मैंने ज़्यादा आपको उत्तर ज़्यादा समझाने का प्रयास इसलिए किया क्योंकि ये कई बार परीक्षा में रिपीटेड है और आपकी परीक्षा में इस बार आने की पूरी उम्मीद है, तो ध्यान से इसका उत्तर मैंने बता ही दिया, समझ लीजिए, ठीक है। रिकार्डो का प्राकृतिक मजदूरी सिद्धांत कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन इस बार 2023 और 24 के सेशन में क्वेश्चन आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया उपयोगितावाद क्या है। उपयोगितावाद भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए, इसको भी तैयार कर लीजिए, तुरंत नोट कर लीजिए, नोटबुक लेकर बैठिए, जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ इनको तुरंत नोट कर लीजिए और इनका आंसर आपको बुक में या फिर आपके पास सीरीज है उसमें मिल जाएगा, फिर इंटरनेट पर तो मिल ही जाएगा, वहाँ पर पढ़ लेंगे। हम उत्तर बताने में देखिए, मतलब कि हम इस समय उत्तर आपको नहीं बता सकते क्योंकि टाइम ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा रहे हैं, ठीक है। और आप वो सिलेक्ट कर लिख लीजिए और उत्तर तैयार कर लीजिए, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। सभी को मालूम भी कि जब समय रहता तो हम आंसर भी आप सभी के प्रस्तुत करते हैं, आप सभी के समझ तो उत्तर बताने में हम असमर्थ हैं इस वाले क्वेश्चन पेपर का। फिलहाल आप लोग पढ़ लेंगे, काफ़ी स्मार्ट छात्र हैं आप सभी। अगला क्वेश्चन है कि गांधी का सर्वोदय दर्शन, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ये भी कई बार परीक्षा में आया और गांधी जी से जुड़ा आप सभी की परीक्षा में लघु उत्तर और दीर्घ उत्तर में भी प्रश्न आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। हाई लेवल का क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। प्रकृतिवाद ये भी हाई लेवल का, मतलब कि ये प्रश्न इस बार 2023-24 में आया, इससे पहले 22 और 23 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो तैयार कर लेंगे। अगला भी क्वेश्चन 22 और 23 में पूछा गया था और इस बार 23 और 24 के सेशन में भी पूछा गया है, कौटिल्य का आर्थिक विचार। ये दोनों के दोनों क्वेश्चन हाई लेवल के हैं, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। रमेश दत्त के आर्थिक विचार कभी आता है कभी नहीं आता, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। अगला प्रश्न हाई लेवल का है कि आभासी लगान क्या है, ये क्वेश्चन परीक्षा में कई बार पिछले सालों में रिपीटेड है, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, नोट कर लीजिए इसका उत्तर, ओके। अगला क्वेश्चन है कि प्रकृतिवाद में शुद्ध उपज, देखिए प्रकृतिवाद से जुड़ा जरूरी नहीं कि यही प्रश्न आएगा, लेकिन एक जरूर आएगा, जैसे कि ऊपर मैंने बताया था वो आ सकता है आपकी परीक्षा में, तो इस प्रश्न को इग्नोर कर देंगे, ठीक। और ऊपर वाला जो मैंने बताया प्रकृतिवाद क्या है ये तैयार कर लेंगे, ठीक है। वाल रस का सामान्य साम्य क्या है, ये कभी कदार आता हमेशा नहीं आता, तो बेशक आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होते हैं आपके अति लघुत्तरीय टाइप के क्वेश्चन। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 क्वेश्चन दिए गए थे। 10 में से जो जो मैंने बताया अगर आप इनको तैयार करेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। मैं आपको पहले ही बोल रखा हूँ कि ये आप पूरा वीडियो देखते हैं, जो जो मैं क्वेश्चन बताऊँगा इनको तैयार करते हैं तो आपको आपकी परीक्षा, मान लीजिए 75 नंबर का आपका पेपर है, तो आप कम से कम आप अपनी परीक्षा में 60 नंबर पक्का ले आएंगे। इस हिसाब से मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें यही मॉडल पेपर के अलावा और भी क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे आगे, ठीक है।
अब आ जाएंगे हम लघु उत्तरीय की ओर। लघु उत्तरीय में कौन-कौन से प्रश्न आपको तैयार करना है, पूरी यहाँ पर नोटिस दी गई है, मतलब कि नोट की कितने प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में देना है, कितने नंबर मिलेंगे आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन का उत्तर देने पे, तो पूरी जानकारी आप पढ़ लेंगे, ठीक है। और हम आते हैं मेन क्वेश्चन पे। एडम स्मिथ के करारोपण के सिद्धांत पर प्रकाश डालिए। देखिए ये क्वेश्चन ना पिछले साल भी आया था, ठीक है, मैंने मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर भी देखा है और ये प्रश्न पिछले साल जब इकोनॉमिक्स थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा हुई थी उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। इकोनॉमिक्स BA 3rd semester में ये क्वेश्चन पिछली बार आया था, तो इस बार भी आया है और आपकी परीक्षा में जब अब काल परसों जब भी आपकी परीक्षा है तो उसमें भी आने की संभावना है, तो तैयार कर लेंगे, ठीक है। रिकार्डो के लगान, ये कभी आता कभी नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं बेशक। और अगला क्वेश्चन है कि विक स्टेट के प्रमुख आर्थिक विचारों की विवेचना कीजिए। ये भी क्वेश्चन कभी आता कभी नहीं आता, तो बेशक आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। जिनकी हमें पूरी उम्मीद है कि वे आएंगे ही आएंगे, उनकी उम्मीद पूरी है, तो वो हम आपको सिलेक्ट जरूर कराएंगे, ठीक है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है उदारीकरण पर, उदारीकरण पर, ठीक है, अमर्त्य सेन के विचार बताइए, ठीक है। अमर्त्य, ये भी क्वेश्चन मतलब कि आप सभी के लिए 80% महत्वपूर्ण है, ठीक है, ठीक है, तो 80% आ सकता है, बाकी 20% नहीं आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हाई लेवल का जो कि आएगा ही आएगा, इस बात को ध्यान रख लीजिए। अभी से मैं बोल रहा हूँ 100% गारंटी के साथ माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, माल्थस के आर्थिक विचार बताइए, आर्थिक सिद्धांत बताइए। ऐसे आपको प्रश्न देखने को मिल सकते हैं माल्थस से जुड़े, तो इस नोट कर लीजिए, ये 100% आने वाला प्रश्न है आपके एग्जामिनेशन में, लिख लीजिए, नोट करिए तुरंत, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ें। अगला क्वेश्चन कह रहा, ध्यान से सुनेंगे एक मिनट, हाँ, कह रहा भैया कि पूर्ति, पूर्ति अपनी मांग का स्वयं निर्माण करती है, जे बी से व्याख्या कीजिए। तो पूर्ति और मांग से जुड़ा ये क्वेश्चन मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये गारंटी के साथ आएगा ही आएगा, लेकिन इस बात की हम गारंटी लेंगे कि पूर्ति और मांग, इस पे जुड़ा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि पूर्ति अपनी मांग या फिर पूर्ति किसे कहते हैं, मांग किसे कहते हैं, ऐसा प्रश्न देखने को जरूर मिलेगा। परीक्षा देकर आएगा तब बताइएगा आप सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वीजर के आर्थिक विचारों की व्याख्या कीजिए, ठीक है। ये प्रश्न आ भी सकता नहीं भी आ सकता, इसलिए मैं नहीं कहूँगा कि आप इसे 100% तैयारी करके जाएं। आपके पास समय है तो बेशक थोड़ा उत्तर पढ़ लेंगे, बाकी इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न प्रस्तुत है जो कि हाई लेवल का है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और इस बार भी आने की 100% उम्मीद है, तो इसको जरूर तैयार करके जाइएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये प्रश्न कह रहा है कि श्रम यानी कि जो मजदूरी एक लेबर जो होता है, ठीक है, लेबर के मूल्य या फिर श्रम के मूल्य सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। ये हाई लेवल का प्रश्न है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो बेशक इसका उत्तर जरूर तैयार करके जाइएगा। श्रम मूल्य के जो सिद्धांत होते हैं कुछ, उनको आपको लिखना है।
महत्वपूर्ण है, इसका भी उत्तर आपको क्वेश्चन बैंक, इंटरनेट सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, तो इसमें मिल जाएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिनको कभी-कभी आप सभी विस्तृत उत्तरीय यानी कि लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन बोलते हैं। तो चलिए इनमें देख लेते हैं कौन-कौन से आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। नोटिस यहाँ पर आपको दी गई है कि कितने प्रश्नों को उत्तर कितने शब्दों में देना है। ये फॉर्मेट अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग हो सकता है। ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में दीर्घ उत्तरीय में दो प्रश्न बोला जाता है कि दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, लेकिन इस यूनिवर्सिटी ने कहा भैया एक ही प्रश्न का उत्तर दीजिए। ये डिपेंड ऑन यूनिवर्सिटी पे है, ठीक है। हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में दो आ जाए लिखने के लिए, भैया दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, लेकिन कम से कम ज़्यादातर नब्बे से पंचानबे प्रतिशत आता है दो ही प्रश्नों को देने के लिए। और अगला प्रश्न है भैया, महात्मा गांधी के आर्थिक विचार की विवेचना कीजिए, महात्मा गांधी के सामाजिक विचार बताइए, महात्मा गांधी जी के धार्मिक विचार बताइए, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न आपको महात्मा गांधी जी से जुड़ा पढ़ लेना है, क्योंकि ये प्रश्न जब जब भी अर्थशास्त्र के पेपर हुआ है, वो चाहे जब भी हुआ हो, हर साल महात्मा गांधी जी के आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक विचार इनमें से क्वेश्चन आया ही आया है। तो गारंटी है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, आएगा ही आएगा। नहीं आएगा तो आप कमेंट में या फिर मैसेज करके हमें गालियां दीजिएगा, जो चाहे आप जो बोलिएगा, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर तैयार करके जरूर जाइएगा। आर्थिक विचार, सामाजिक विचार, धार्मिक विचार, श्योर है कि इनमें से क्वेश्चन फंसेगा। ओके, ज़्यादा हम आपका टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं। अगला प्रश्न है कि आर्थिक विचारों के इतिहास में मार्क्स का स्थान निर्धारित कीजिए। तो जो कार्ल मार्क्स हैं, इनका पूरा नाम है, लिख दे रहे हैं हम, कार्ल मार्क्स, ठीक है, मार्क्स। तो इनसे जुड़ा प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो इस बार भी संभावना पूरी है कि प्रश्न आएगा ही आएगा आपकी परीक्षा में, वो चाहे अति लघु उत्तरीय में आए, चाहे लघु उत्तरीय में आए, चाहे दीर्घ उत्तरीय में आए, आएगा जरूर, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। मार्शल, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और इस बार भी उम्मीद है पूरी आने की कि मार्शल के आर्थिक विचार या फिर मार्शल के धार्मिक विचार या फिर मार्शल के सामाजिक विचार की विवेचना कीजिए, व्याख्या कीजिए, ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है, तो जरूर तैयार करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वणिकवाद पर एक निबंध लिखिए। तो वणिकवाद से भिड़ा जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, वो चाहे अति में आए चाहे लघु। देखिए ये प्रश्न भी आपका ऊपर अति लघु उत्तर में पूछा गया था और वही प्रश्न यहाँ पर दीर्घ उत्तर में पूछा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर बोला जा रहा है कि वणिकवाद पर एक निबंध लिखिए, ठीक है, एस्से जिसको बोलते हैं, ठीक है। बाकी इस प्रकार का क्वेश्चन पेपर था 2023 और 24 के सेशन का, उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे, इनको आप अच्छे तैयार कर लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन पेपर और मॉडल पेपर की ओर, जो कि हम आपको अभी क्लियर करा दे रहे हैं, ठीक है।
ये भी बीए के थर्ड सेमेस्टर यानी कि तृतीय सेमेस्टर का इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर है, लेकिन ये 2022 और 23 का सेशन का है और ऊपर वाला जो है वो 23 और 24 के सेशन का है, ठीक है। हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स थॉट ये पढ़ लेंगे आप सभी, यही प्रश्न पत्र का नाम है। तीन घंटे का समय है। अब इस बार ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में दो ही घंटे का मिल रहा है, लेकिन टाइम के हिसाब से आपके क्वेश्चन भी कम किए गए, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये नहीं कि तीन घंटे था तो दो घंटे कर दिया तो ये बहुत नाइंसाफ़ी की गई छात्रों के साथ, लेकिन उसके साथ क्वेश्चन में भी कटौती की गई है, ठीक है। पचहत्तर नंबर का पूर्णांक है, इसमें पहले अति लघुत्तरीय, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, पूरी नो, नो, नोटिस यहाँ पर नोट दिया गया, आप पढ़ लेंगे, ठीक है, पूरी जानकारी यहाँ पर। हम मेन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिए। पहला प्रश्न है कि कौटिल्य के आर्थिक विचारों का संक्षिप्त विवरण दीजिए। मैंने आपको बता रखा है कि कौटिल्य से जुड़ा आपने देखा है कि 2023 और 24 में पूछा गया प्रश्न और 2022 और 23 के सेशन में भी पूछा गया, देख लीजिए आपके समस्त है। यही प्रश्न अभी ऊपर वाले मॉडल पेपर में भी था, ठीक है। तो कौटिल्य के आर्थिक विचार, सामाजिक व धार्मिक विचार से जुड़ा क्वेश्चन फंस जाएगा। ज़्यादातर तो आर्थिक विचार ही आता है क्योंकि अर्थशास्त्र का पेपर है इसलिए, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट उम्मीद पूरी है कि आएगा ही आएगा। रमेश चंद्र दत्त के आर्थिक विचार, मतलब कि ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, ठीक है। तो आप बेशक समय है तो तैयार कर सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोफेसर ए के सेन के अर्थशास्त्र को संक्षेप में बताइए। ये क्वेश्चन इग्नोर कर सकते हैं बेशक। अरस्तु के विचारों का संक्षेप में मूल्यांकन कीजिए। अरस्तु के आर्थिक विचार, अरस्तु के धार्मिक विचार, अरस्तु के विशेषताएं, ठीक है, अर्थशास्त्र संबंधी ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। अरस्तु से जुड़ा क्वेश्चन ज़्यादातर परीक्षा में आता है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है आने की, तो तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है कि देखिए ये ही पेपर वणिकवाद, ये प्रश्न 2023 और 24 के सेशन में जो भी ऊपर मैंने मॉडल पेपर दिया उसमें दो बार प्रश्न आया था, अति लघुत्तरीय में लघुत्तरीय, और देखिए 2022 और 23 के सेशन में भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं ये क्वेश्चन कितना महत्वपूर्ण है। अगर आप वणिकवाद पर निबंध, टिप्पणी आप अच्छे से विशेषताएं अच्छे से तैयार करके जाएंगे पतन के कारण, तो गारंटी है कम से कम 10 से 12 नंबर का जो क्वेश्चन है वो वणिकवाद से जुड़ा ही जुड़ा आएगा, ठीक है। इस बात को नोट कर लीजिए तुरंत। अगला है कि विलियम पैटी की आर्थिक विचार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर कर सकते हैं बेशक। अगला क्वेश्चन है कि रिकार्डो के तुलनात्मक लागत सिद्धांत को संक्षेप में समझाइए। इसको थोड़ा आप ध्यान दे लेंगे, महत्वपूर्ण साबित हो सकता है परीक्षा के लिए, ठीक है, ओके। और जे बी जे बी फे के बाजार नियम पर टिप्पणी, ये भी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, तो इसको भी आप ध्यान देंगे। सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है और ये भी आप सभी के लिए पचहत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है, ठीक है, ओके। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा भैया कि इरविंग फिशर के आर्थिक विचार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। आपके पास समय तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अब आ जाएंगे दीर्घ उत्तर, यानी कि जिनको विस्तृत उत्तर लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन बोलते हैं, इसमें कौन कौन से महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। देखिए मैंने आपको ऊपर बता रखा है कि अर्थशास्त्र का जब जब पेपर हुआ है और जब जब होगा आने वाले फ्यूचर में, तब तक महात्मा गांधी जी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा। महात्मा गांधी के आर्थिक विचार ज़्यादातर यही क्वेश्चन आता है, बाकी सामाजिक और धार्मिक भी फंसता है, ठीक है। तो आप इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा कि महात्मा गांधी के आर्थिक विचार संबंधी इनके विचार और व्यवहारिकता की दृष्टि से परीक्षण कीजिए, ऐसा प्रश्न देखने को मिलेगा, तैयार कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है भैया कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के आर्थिक विचार, ठीक है, इसको तो मैं हंड्रेड परसेंट बोल ही दिया हूँ, ये कभी कदार आता तो ये आप सभी के लिए सत्तर से अस्सी प्रतिशत ही महत्वपूर्ण है, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के आर्थिक विचार, ठीक है, हमेशा नहीं आता है। अगला क्वेश्चन हमेशा आने, जब मैंने जहाँ तक मुझे जानकारी, ये प्रश्न देखिए पिछले साल अति लघु उत्तर में पूछा गया था, ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण है कि भारतीय आर्थिक विचारों में, ठीक है, विचार में जो जे के मेहता है जो कि प्रमुख विद्वान हैं और अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, तो जे के मेहता के क्या योगदान रहे हैं भारतीय आर्थिक विचार में, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। नब्बे प्रतिशत उम्मीद है आने की, तो तैयार कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही हाई लेवल का प्रस्तुत होने जा रहा है कि प्लेटो जो कि प्रमुख समाजशास्त्री प्रमुख विद्वान हैं, प्लेटो के आर्थिक विचारों की व्याख्या कीजिए या फिर आर्थिक विचारों को विस्तार से समझाइए। तो प्लेटो के आर्थिक विचार क्या हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर लीजिए, ठीक है, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आने की। अगला है कि एडम स्मिथ के आर्थिक विचार का विस्तार कीजिए या फिर सविस्तार वर्णन कीजिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए उस मॉडल पेपर में ये क्वेश्चन लघु उत्तर में पूछा गया था, इसमें दीर्घ उत्तर में पूछा गया, तो तैयार कर सकते हैं बेशक। अगला क्वेश्चन है कि भैया सिसमांडी के आर्थिक विचारों की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। समय तो पढ़े, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि इतना महत्वपूर्ण नहीं है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण क्योंकि ये 2023 और 24 में पूछा गया था और बाईस और तेईस के सेशन में पूछा गया था कि जो प्रमुख समाजशास्त्री और प्रमुख अर्थशास्त्री हैं, विद्वान हैं, जिनका नाम है कार्ल मार्क्स, इनके आर्थिक विचार का वर्णन कीजिए, आर्थिक विचार का व्याख्या कीजिए। ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है। बस आपको कार्ल मार्क्स के आर्थिक विचार संबंधी व्याख्या या फिर कुछ भी आप लोग कुल मिला के आर कार्ल मार्क्स जो विद्वान हैं इनके आर्थिक विचार को आप तैयार करेंगे। बाकी आगे कभी-कभी वर्णन लिख जाता है, कभी-कभी विस्तार कीजिए, कभी-कभी सिद्धांत बताइए, कभी-कभी विशेषताएं बताइए, तो उस पर मत जाइएगा, आप मेन आर्थिक विचार पे ध्यान देंगे कार्ल मार्क्स के, ठीक है। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है भैया कि नव परंपरावाद क्या है, एल्फ्रेड मार्शल के आर्थिक सिद्धांत की योगदान का विश्लेषण कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नव परंपरावाद क्या है, नव परंपरावाद क्या है, ठीक है, ये प्रश्न आएगा, लेकिन मैं आपको इस बात की गारंटी दे सकता हूँ कि मार्शल से जुड़ा एक प्रश्न जरूर फंसेगा परीक्षा में। इस बात की हम, ठीक है, पचासी से नब्बे प्रतिशत गारंटी ले रहे हैं क्योंकि ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। मार्शल के आर्थिक सिद्धांत या फिर मार्शल के आर्थिक विचार, ओके।
समझ में आ गया? तो इस प्रकार आपको मॉडल पेपर होगा और इसी प्रकार कुछ आपको परीक्षा में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और दो दो मॉडल पेपर मैंने आपको बता दिए, उनमें कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, वो आपकी परीक्षा में कौन कौन से आ सकते हैं। आई हो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। बहुत सारे छात्र बोलते भी रहते हैं कि सर प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर प्रोवाइड करिए, महत्वपूर्ण प्रश्न कौन कौन से जो आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले हैं, इस परीक्षा में आपकी बार। तो वो सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दे दी है। आई होप आपको समझ में भी आ गया होगा। इसके अलावा कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछे। और ये जो पीडीएफ है इसको हम टेलीग्राम व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, जो छात्र में मैसेज करेंगे तो इनमें दिए गए क्वेश्चन जो जो बताए हैं उनको तैयार करके आप जाएंगे, काफ़ी हेल्प मिलेगी। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।